अस्सलाम वालेकुम, welcome back to King Birds Care. दोस्तों मैं हूं अशफाक अहमद। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जावा की प्रोग्रेस के बारे में। आपको जावा की प्रोग्रेस भी दिखाता हूं और उसी के साथ साथ जावा की ब्रीडिंग टिप के हवाले से भी मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव पॉइंट जो है वो शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को पूरी देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर के आज की वीडियो। Let's go. माशाल्लाह से यहाँ पर आप देख सकते हैं मटकी के अंदर एक दो तीन चार पाँच बच्चे मौजूद हैं, हेल्दी हैं माशाल्लाह से। और ये आहिस्ता आहिस्ता कवर हो रहे हैं, कुछ दिन बाद ये पूरे कवर हो जाएंगे और उसके कुछ दिन बाद ये मटकियों से बाहर आ जाएंगे। एक मसला आता है कि बहुत से लोग नेस्टिंग को चेंज नहीं करते, आ, एक ही नेस्टिंग में दो दो तीन तीन क्लच लेते हैं। देखें, मैं प्रेफर करता हूं कि आप हर दफ़ा नेस्टिंग को यानी कि हर क्लच के बाद नेस्टिंग को क्लियर कर दें, साफ़ कर दें और उसके बाद जावा को नई नेस्टिंग दें। बेध्यानी कहाँ पर होती है, जैसे ही बच्चे बाहर आते हैं जावा जो है वो दोबारा से नेस्टिंग करना शुरू कर देता है, नेक्स्ट क्लच के लिए तैयारी करना शुरू कर देता है और वो हल्की सी नेस्टिंग कर लेता है। तो बहुत से लोग उसको देखते हैं और समझते हैं कि नेस्टिंग जो है वो आपकी क्लियर है, साफ़ है, चल जाएगी, इतनी गंदी नहीं है। दोस्तों नेस्टिंग के नीचे जो है वो कीड़े हो जाते हैं, इस वजह से आपने हर दफ़ा नेस्टिंग को चेंज करना है। उससे आपके बच्चे भी महफूज रहेंगे और आपका birds भी बीमारियों से बचा रहेगा। अच्छा जी, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितने गुस्से में आ गया है। कैमरे को देख के जो है ये बहुत गुस्से में आ गया है, अपनी अंडों की जो है वो हिफाजत कर रहा है। आ, ये आप देख सकते हैं, ये देखें माशाल्लाह से। इसका मतलब ये है कि ये बहुत ही अच्छा पेयर है और इससे हम फोस्टरिंग भी करा सकते हैं। यहाँ पर भी हम चेक कर लेते हैं और मुझे लग रहा है कि यहाँ पर भी हैचिंग हो चुकी है। हाँ जी बिल्कुल, नीचे छोटे छोटे बच्चे जो है वो नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पर भी हैचिंग स्टार्ट हो गई है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। कुछ ग्रे के भी पेयर हैं। यहाँ पर ये मादी है और नर इसका ग़ालिबन अंदर मौजूद होगा। ये देखिए नर अंडों पे बैठा हुआ है। अगला पेयर भी देख लेते हैं। माशाल्लाह से ये दोनों ही बाहर हैं। क्यों भाई ये दोनों बाहर क्यों हैं? और मुझे लग रहा है कि ये खाने के लिए बाहर आए हैं दोनों। और इन्होंने भी, जी हाँ, इन्होंने भी एग लेइंग की हुई है। माशाल्लाह से ये कुछ बच्चे सेपरेट भी करे थे मैंने और ये अभी न्यू शेल्टर भी जा रहे हैं। वरना अमूमन जो मैं सेपरेट करता हूँ वो तीन फीट वाले केज में रखता हूँ ताकि उनको फ़्लाई अच्छी मिल सके। जितनी अच्छी फ़्लाई मिलेगी उतना अच्छा बच्चे खुलेंगे और उतना अच्छा वो अपनी बिल्ड बनाएंगे। तो चलिए अब हम मज़ीद प्रोग्रेस की तरफ चलते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह से इस मटकी में भी बच्चे मौजूद हैं।
अच्छा, एक और बड़ा ही अजीब और गरीब मसला सामने आया है और बहुत से लोग मुझसे ये चीज़ डिस्कस कर चुके हैं। हो क्या रहा है कि जावा अपने बच्चों को मार रहा है, जावा अपने बच्चों को, छोटे बच्चों को मटकी से बाहर फेंक देता है, पानी के कुंडालियों में जाकर डुबा देता है या फिर अपने बच्चों को पटक पटक के मार देता है। अब ऐसी कंडीशन में आ, लोग समझते हैं कि जावा अपने बच्चों को मार रहा है, मगर दरअसल होता क्या है कि वो बच्चा किसी कमज़ोरी की वजह से, यानी कि वो था ही कमज़ोर और वो सर्वाइव नहीं कर सका और मटकी के अंदर ही मर गया, नेस्टिंग के अंदर ही मर गया। तो जावा उसको फिर बाहर निकाल के फेंक देता है, बाहर निकाल के वो कभी पानी में भी डाल देता है या फिर कभी पटकना भी शुरू कर देता है। ऐसी कंडीशन के अंदर पहले आप देख लीजिए मटकियों को, बाकी मटकियों को चेक कर लीजिए, बाकी बच्चों को चेक कर लीजिए, आया ऐसा तो नहीं है कि जावा जो है वो उनको सही से फीड नहीं करवा रहा। अक्सर फर्स्ट ब्रीड वाले जो पेयर होते हैं उनके अंदर इस किस्म के मसले आते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा एक और चीज़ अक्सर आपने देखा होगा कि आपके bird जो है वो मोल्ड पर आ जाते हैं, जावा जो है वो आ, मोल्ड पे आना शुरू हो जाता है, अपने पर झाड़ना शुरू हो जाता है। ऐसी कंडीशन में अगर आपका पेयर ब्रीडिंग पर है और उसने बच्चे हैच करे हुए हैं तो बेहतर यह है कि आप उन बच्चों को दूसरे पेयर्स के नीचे फोस्टर कर दें आ, और इस पेयर को जो है वो थोड़ा सा रेस्ट कराएँ ताकि वो खुद डिस्टर्ब है, वो अभी थोड़ा सा बेहतर हो जाए तो उसके बाद वो मज़ीद अच्छे से ब्रीड कर सकेगा। पोस्टरिंग करते हुए एक चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है कि दोनों पेयर के बच्चों की एज सेम होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल एक पेयर है जिसके बच्चों को आपने किसी और पेयर के नीचे रखना है तो इस बच्चों की एज है तीन हफ्ते। तो इसी तरह जो सेकंड पेयर है आपका जिसके बच्चों के साथ आप इन बच्चों को डाल रहे हैं उनकी भी एज तीन हफ्ते या उससे एक दो दिन आगे पीछे ही होनी चाहिए। अगर बच्चे बहुत ज़्यादा बड़े होंगे या छोटे होंगे तो फिर उसमें बहुत से मसाइल आ सकते हैं। इसके अलावा आपने एग शेल का भी इस्तेमाल कराना है। जी हाँ दोस्तों, जब आपका पेयर क्लच दे के फारिग हो जाए और आपको पता है कि कुछ टाइम बाद ही ये दोबारा अंडे रख देगा, उस टाइम पे आपने एग शेल या उससे थोड़ा पहले ही आपने एग शेल इनको शुरू करा देना है। देखिए जो आप अपने birds को आदत डालेंगे वो उनको आदत डल जाएगी और वही चीज़ें वो शौक से खाना शुरू हो जाएंगे। ये देख सकते हैं आप सारे पेयर जो है वो माशाल्लाह से एग शेल भरपूर शौक से खा रहे हैं, ये देख सकते हैं आप। तो जो आप आदत डालेंगे ना वो आपको, हालांकि देखें दाना भी रखा हुआ है, सॉफ्ट फूड भी रखा हुआ है, पानी भी रखा हुआ है, फिर भी ये शौक से खा रहे हैं एग शेल। और इसी तरह एग फूड भी खाएंगे। इसी तरह जो जो चीज़ें आप इनको देंगे उनमें से कुछ चीज़ें ये सिलेक्ट करेंगे और बहुत शौक से खाना शुरू करेंगे। और एग जो है वो आपको पता है कि एग शेल कैल्शियम के लिए बहुत आ, अच्छा रहता है और इनके अंदर कैल्शियम की कमी को भी पूरा करता है। इसके अलावा आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, जो आपका पेयर ब्रीड पर है यानी कि जिसने बच्चे रखे हुए हैं उसका आपने एक्स्ट्रा ख्याल रखना है। उसका दाना जो है वो केज में कभी ख़त्म नहीं होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए, हमेशा उसका दाना अच्छा लगाइए। दाने के अंदर आप अगर बारीक कंगनी थोड़ी सी एक्स्ट्रा मिला के देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और इसी के साथ साथ सॉफ्ट फूड भी आपने लाजमी देना है। सॉफ्ट फूड के अंदर अगर आप हफ्ते में दो से तीन दफ़ा एग फूड दे देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। एग फूड के अंदर प्रोटीन की मिकदार बहुत अच्छी होती है जो बच्चों की नशोनुमा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है। अच्छा, एक चीज़ का आपने और ख्याल रखना है कि सॉफ्ट फूड के अंदर आपने कोई भी बादी चीज़ उनको नहीं देनी, कोई सकील चीज़ आपने नहीं देनी जिसकी वजह से बच्चों का हाजमा ख़राब होता क्या है कि ऐसी चीज़ों की वजह से बच्चों का हाजमा ख़राब हो जाता है और उसकी वजह से वो एक्सपायरी की भी तरफ आ जाते हैं, यानी कि मर भी जाते हैं। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। अच्छा, एक और चीज़, बहुत से लोग जावा में मेल फीमेल का डिफरेंस करने में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। मेल फीमेल के डिफरेंस के ऊपर मैं एक कंप्लीट डिटेल वीडियो बना चुका हूं, अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप वहां से देख सकते हैं। एक और मसला आता है जिसकी वजह से भी जावा मर जाते हैं। देखिए, होता क्या है कि जावा की जो ब्रीडिंग एज है वो है आठ महीने। आठ महीने के बाद ये इनफ मैच्योर होते हैं कि ये ब्रीड कर सकें, ब्रीडिंग के काबिल हो जाते हैं। अब बहुत से ऐसे पेयर होते हैं जो कि आठ महीने से पहले ही ऐसी हरकतें करना शुरू हो जाते हैं कि वो आ, लगता है कि ब्रीड कर जाएंगे, और आ, कुछ पेयर साढ़े छः या सात महीने के अंदर ब्रीडिंग स्टार्ट भी कर देते हैं। अब होता क्या है कि ये जो प्री मैच्योर पेयर होते हैं जो कि ब्रीडिंग स्टार्ट कर देते हैं, ये इनके लिए नुकसानदेह होता है। पहला क्लच, दूसरा क्लच तो आपका सही आ जाएगा, तीसरे क्लच के अंदर उनकी बॉडी जो है वो अंदर से खुलना शुरू हो जाती है और कुछ टाइम बाद अक्सर उसमें से पेयर कुछ टाइम बाद जो है वो मर जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन के अंदर आपने मेक श्योर कर लेना है कि आपके पेयर की जो एज है वो अप्रॉक्स आठ महीने होनी चाहिए। इसके अलावा आपने किस एज में जावा के पट्टों को परचेज़ करना चाहिए, इसके ऊपर भी मैं कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। और उसी के साथ साथ जावा के अंदर अक्सर वायरस आ जाता है, उसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, वो भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और एक और मसला आता है कि जावा के पट्टे मरना शुरू हो जाते हैं, यानी कि जो यंग पट्टे होते हैं वो मर जाते हैं। अच्छा जी, इसका क्या रीज़न होता है, इसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप वहाँ से कंप्लीट देख सकते हैं। मैं चाहता तो इसी वीडियो के अंदर और भी चीज़ें आपको बताता रहता, मगर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, इस वजह से मैं सिलेक्टेड टॉपिक के ऊपर वीडियो अलग-अलग बनाता हूँ और आपको बता देता हूँ कि जो आपका आ, मसला आ रहा हो उसी हिसाब से आप वो वीडियो जाके देख लीजिए। तो मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। कोई भी सवाल हो कमेंट में पूछ लीजिएगा, वीडियो को शेयर लाजमी कीजिएगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं, अपना बहुत ख्याल रखिए, टेक केयर।